हलो दोस्तों मायों टेक गाइड में फिर से एक बार आपको स्वागत है दोस्तों मेरे पास एक कमेंट है मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें फ्लिप कार्ट गिप्ट कार्ट का यूज कैसे करते हैं उसके बारे में मैंने वीडियो बनाई थी तो उसमें बहुत से भाई ल कि आज आपको बता दूं कि इस प्रकार से आप पिन और बाउचर पास सकते हैं या खरीज सकते हैं तो दोस्तों इसके लिए मैं अपने आप को ओपन कर लेता हूँ यहाँ पर मैं आज आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से इसको खरीज सकते हैं इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि यहाँ आपको खरीजने के लिए पैसे देने होंगे यह gift card से आप shopping कर सकते हैं आप सभी जानते ही होंगे यहाँ पर मैं account में चला जाता हूँ और इसके बाद यहाँ पर gift card का option मिल जाएगा my wallet and cards यहाँ पर ok कर देना है click और इसके बाद gift card यहाँ पर आप देख सकते हैं तो चले बताँ देते हैं किस प्रकार से आपको buy करना है यहाँ पर आप Gift Cards देख रहे हैं इस पर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पर आप खरीद सकते हैं यहाँ खरीदने के लिए आपको एक email चाहिए होगा email address यहाँ पर डालना होगा और इसके बाद फिर से दुबारा डालना होगा और यहाँ पर आपको Gift Card की Value देनी होगी और यहाँ पर आपको quantity देनी होगी कि आपको कितना लेना है तो चलिए इसको फिल कर लेते हैं तो यहाँ सबसे पहले अपने email जिसको भी आपको भेजना हो या अपने email में कर रहा हो तो मोबायल में कर सकते हैं यहां पे मैं डाल लेता हूँ और इसी को कापी करके फिर से पेस्ट कर देना है और यहां पे gift card की value में सबसे कम कर देता हूँ आपको example के लिए मैं दिखा रहा हूँ और यहां पे आपको एक कर देना है जितना आपको लेना हो इसके बाद process to pay और यहां से आपको payment करना होगा इस प्रकार आप खरीच सकते हैं तो यहां पे address दिखा रहा है और नीचे gift card voucher और 25 रुपए का और यहां पे आप देख सकते हैं अब इसके बाद continue करना है continue करने के बाद आपको यहां पे payment करना है और यहां पे payment करके आप इसको खरीच सकते हैं तो चलिए मैं payment कर लेता हूँ अब यहां पे मैं credit card, debit card या ATM card पर क्लिक कर लेता हूँ और यहां पे आप phone पे या पी net banking से भी कर सकते हैं और इसके बाद continue पर क्लिक करना है और इसके बाद यहां पे card number डालना है तो यहां पे चलिए मैं डाल लेता हूँ मैंने यहां पे डाल लिया है और इसके बाद पे 25 पे मेरे यहां से payment होँगे तो यहां पे paper क्लिक करना है और यहां पे इसको होने देना है यहां पे कुछ time लग रहा है processing हो रहे है payment की तो बेट कर लेते हैं यहां पे नेट भी स्लो हो गया है इसके बाद यहां पे OTP आया है उसको डालना है इसके बाद submit पर क्लिक करना है अब मेरा payment हो चुका है और मैं आपको यहां पे दिखा दूं मेरा my orders पे जाना है और यहां पे आप देख सकते हैं यहां आपका gift card voucher का payment यहां पे order pending पर है इसमें आदा गंटा से 90 मिनिट तक लगता है और इसके बाद यह confirm हो जाएगा इसके बाद आपको एक email आएगा तो चलिए बेट कर लेते हैं तो दोस्तों मेरे पास वो email आ चुका है और यहां पे इस message भी आ चुका है तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ अब आपको किस प्रकास अपने flip card में जोड़ना है एट करना है अपने gift card को तो यहां पे आप message दे सकते हैं और यहां पे behavior और यहां पे आप नीचे देख सकते हैं मेरा gift card आ चुका है और यहां पे gift card detail दिखाई दे रहा होगा तो यहां पे ID और pin और यहां पे value दिखाई दे रही है तो यहां से आपको सीधे ID को copy कर लेना है और इसके बाद आपको अपने clickcard के app में जाना है और यहां से फिर से आपको gift card में जाना है यहां फिर आप my account पर जा सकते हैं और my account पर जाने के बाद अवहां पे आपको add करना है और दोस्तों इस प्रकार आपना gift card का ID और pin पा सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं माई बाले टेंट कार्ड से यहाँ पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर एट गिप्ट कार्ड लिखा है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर गिप्ट कार्ड नमबर डालना है जो कि वहाँ से हमने कापी किया था और फिर से आपको gift card pin लेना होगा तो यहां से pin भी आपको कापी कर लेना है और उहां पर paste कर देना है और इसके बाद apply कर देना है apply करने के बाद यह आप यहां पर देख सकते हैं यह add हो चुका है और दोस्तों एक चीज मैं आपको और बता दूँ यह 12 मंत के लिए valid होता है इसके बाद यह expire हो जाता है तो इसका यूज आप 12 मंत के अंदर कर लें तो दोस्तों इस परकार आप किसी को भी gift card भेर सकते हैं या फिर अपने ही account में अट कर सकते हैं तो दोस्तों इस परकार हमने बता दिया किस परकार आपको gift card को add करना है और कैसे pin और ID को पता करना है तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर आप माय चैनल पर नहे है तो चैनल को subscribe जो करिए